Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ jashan की वीडियो शेयर कर रही हूँ। jashan के बालों पर मैंने दही का यूज़ किया है। jashan के बालों में dandruff की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो रही है, उसे इतना ज़्यादा dandruff हो गया है, तो इसीलिए मैं दही का यूज़ कर रही हूँ। रेगुलर मैं दही का यूज़ कर रही हूँ। अब तो काफ़ी ज़्यादा dandruff कम हो गया है और उसके बाल काफ़ी ज़्यादा स्मूथ सिल्की हो गए हैं। तो अगर आपको भी dandruff की प्रॉब्लम रहती है तो आप दही का यूज़ कर सकते हैं। मैंने jashan के बालों में बहुत ज़्यादा दही का यूज़ किया है। आप अपने बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग दही का यूज़ कीजिए, जितने आपके बालों की लेंथ है उतना दही लीजिए। तो मैंने यहाँ पर दही घर पर ही जमाया था, मैंने बाज़ार से दही नहीं लिया है। आप चाहे तो बाज़ार से भी ले सकती हैं। मैंने इसे पतला भी नहीं किया क्योंकि पतला करने से ना, एक तो वैसे भी गर्मी बहुत ज़्यादा और पतला करने से ना वो सारा फेस पर, फोरहेड पर आता है, इसलिए मैंने दही को बिल्कुल भी पतला नहीं किया और कुछ भी मैंने इसमें ऐड नहीं किया है। सिंपल दही मैंने jashan के बालों पर लगाया है और कम से कम आधा घंटे के लिए मैंने इसे बालों पर लगा रहने देना है। थोड़ी-थोड़ी मसाज भी करनी है ताकि जो dandruff है ना वो बिल्कुल jashan का जड़ से ख़त्म हो जाए। और काफ़ी टाइम हो गया मुझे ये रेमेडी को करते हुए और अब jashan के बालों में बिल्कुल भी dandruff नहीं है, बिल्कुल भी itching नहीं है, उसके बाल बिल्कुल नीट एंड क्लीन है, बाल काफ़ी ज़्यादा हेल्दी हैं, लॉन्ग है, स्ट्रॉन्ग है। तो अगर आपको भी ऐसी कोई प्रॉब्लम है ना, itching की प्रॉब्लम या फिर dandruff की प्रॉब्लम, तो आप दही का यूज़ कर सकते हैं। दही एज अ कंडीशनर भी वर्क करती है, तो दही तो वैसे भी हमें यूज़ करते रहना चाहिए, इससे बाल काफ़ी ज़्यादा हेल्दी रहते हैं, dandruff itching की प्रॉब्लम नहीं होती है। विंटर एंड समर दोनों में आप दही का यूज़ कर सकते हैं, इससे आपके बालों को कोई भी किसी भी तरह का नुकसान नहीं होगा, बल्कि आपके बाल काफ़ी ज़्यादा हेल्दी रहेंगे, आपको dandruff की प्रॉब्लम नहीं होगी, आपके बाल बिल्कुल स्मूथ सिल्की रहेंगे। तो jashan को ना यहाँ पर दही की स्मेल बहुत ही ज़्यादा गंदी लगती है, मतलब बालों पर बच्चा है ना तो उसे ये सब अच्छा नहीं लगता है, बट मैंने कोई भी प्रोडक्ट उसके बालों पर यूज़ नहीं किया, दही से ही उसके सारे बालों की जितनी भी प्रॉब्लम थी वो ख़त्म हो गई है। तो दही को स्कैल्प पर लगाने के बाद अब मैं अच्छी तरह से मसाज कर रही हूँ ताकि पूरे स्कैल्प पर अच्छी तरह से दही मिक्स हो जाए। 15 मिनट्स के लिए या फिर आधा घंटे के लिए आपको इसे ऐसे ही लगे रहने देना है। उसके बाद आपको अच्छी तरह से बालों में पानी डालना है और फिर शैम्पू कर लेना है। बिल्कुल भी बालों में दही की स्मेल नहीं आएगी और सिर्फ और सिर्फ एक बार दही लगाने से ही dandruff इतना ज़्यादा कम हो जाएगा। और अगर अब रेगुलर आप महीने में 4 बार इसका यूज़ कर लेंगे ना तो dandruff जड़ से ख़त्म हो जाएगा। मैंने ये एक, बिल्कुल अपनाया हुआ तरीका है। मुझे 4 बार मैंने jashan को महीने में लगाया, अब उसके dandruff बिल्कुल भी नहीं है। समर है, समर में dandruff अगर हो जाए ना तो बहुत ज़्यादा परेशानी होती है, itching बहुत ज़्यादा होती है। तो सिर्फ़ और सिर्फ दही के यूज़ से ही आप इस समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। तो देखिए इस तरह से मैंने jashan के मसाज की है।
मार्केट में बहुत ज़्यादा anti dandruff shampoo mask available हैं, बट मैंने सिर्फ दही का यूज़ किया है। इसी के यूज़ से उसके बालों में dandruff बिल्कुल ख़त्म हो गया है। तो आप चाहे कभी भी इसका यूज़ कर सकते हैं, हेयर वॉश करने से पहले। अगर आपने हेयर वॉश कर लिया फिर भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं। तो दही से वैसे भी हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा अच्छे हो जाते हैं, बहुत ही सिल्की सॉफ्ट हो जाते हैं, बाल हेल्दी रहते हैं। तो गर्मियों में तो इसे दही लगाकर ना काफ़ी ज़्यादा ठंडक महसूस होती है, बिल्कुल ऐसे लगता है कि जैसे हम हमने अपने बालों पर ना कोई ठंडी ठंडी चीज़ लगा ली है। दही लगाना बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। विंटर में थोड़ी मुश्किल हो जाती है, बट समर में दही लगाना मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। वैसे भी मैं दही का यूज़ करती रहती हूँ, अपने बालों पर भी मुझे दही लगाना काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। तो देखिए कुछ देर के लिए मैंने ऐसे jashan के बालों पर मसाज की है, फिर आधे घंटे के लिए मैंने इसे एज it is छोड़ दिया। उसके बाद मैंने jashan को हेयर वॉश करवाया है और उसकी ये जो dandruff की प्रॉब्लम है वो अब बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो चुकी है। आप jashan के हेयर से रिलेटेड सारी वीडियोस देखते हैं, आपको jashan के बाल काफ़ी ज़्यादा सुंदर लगते हैं। तो देखिए अब मैं jashan के बालों में पानी डाल रही हूँ सबसे पहले, ताकि दही जो बालों में है ना वो सारा निकल जाए। एक बार से तो दही नहीं निकलेगा। इसके बाद जब मैं शैम्पू करूँगी फिर उसके बालों में से अच्छी तरह से सारा दही निकल जाएगा, बिल्कुल भी स्मेल बालों में नहीं आती है। तो शैम्पू के लिए मैं आयुर शैम्पू का यूज़ कर रही हूँ, मेरा ऑल टाइम फेवरेट शैम्पू है। समर में आयुर शैम्पू के रिज़ल्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं और काफ़ी अफोर्डेबल शैम्पू है। आप jashan के बालों की लेंथ देख सकते हैं कि उसके बालों की लेंथ अब और भी ज़्यादा इंक्रीज़ हो गई है। आप चाहे तो क्लिनिक प्लस शैम्पू यूज़ कर सकते हैं, डव शैम्पू यूज़ कर सकते हैं। ये सभी शैम्पू मैं jashan को यूज़ करती हूँ। तो jashan के बालों में मैंने दही लगाया तो शैम्पू भी मैं ज़्यादा ले रही हूँ ताकि सारा दही बालों में से अच्छी तरह से निकल जाए। अगर आपको भी हेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो आप दही का यूज़ कर सकते हैं। सभी समस्याओं का एक ही समाधान है कि बालों पर दही ज़रूर लगाएं। दही लगाने से आपके बाल लंबे भी होंगे, हेल्दी भी रहेंगे। तो देखिए ये शैम्पू बहुत ही अच्छा है, काफ़ी अच्छा लेदर करता है, काफ़ी अफोर्डेबल शैम्पू है। ईज़िली आप लोकल मार्केट स्टोर से या फिर ऑनलाइन भी ये वाला शैम्पू बाय कर सकते हैं। काफ़ी कम प्राइस में आप इसकी वन के जी की बॉटल बाय कर सकते हैं। तीन सालों से मैं ये वाला शैम्पू jashan को यूज़ कर रही हूँ। इसी से jashan के बालों की लेंथ इतनी ज़्यादा लंबी हुई है, इतने उसके लॉन्ग हेयर हैं, हेयर फॉल की प्रॉब्लम jashan को बिल्कुल भी नहीं है। बस आपको अपने बालों की अच्छी केयर करनी है, अपने बालों को, अपने बालों का ख़ास ध्यान रखना है, अपने बालों पर दही लगाएं, ऑयलिंग अपने बालों पर टाइम पर करें, शैम्पू अच्छा वाला यूज़ करें। बहुत ज़्यादा अपने बालों को ड्राई मत रखिए, ओपन मत रखिए, ब्रेड करके रखें। हर वक्त बालों को कवर रखेंगे तो आपके बालों को कुछ भी नहीं होगा, आपके बाल काफ़ी ज़्यादा हेल्दी रहेंगे। होप गाइज़ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। Thanks for watching.